बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? जैसा कि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि मैं आप लोगों को रुमाली रोटी या बहुत ही पतली सी जो रोटी होती है वो बनाना ज़रूर सिखाऊंगी उल्टे तवे की। तो आज मैं आपके लिए यही रेसिपी लेकर आ रही हूँ। तो देखिए किस तरह से बनती है। यहाँ मैंने दो कप आटा ले लिया है, गंदम का आटा। आप फ़ाइन आटा भी ले सकते हैं या मैदा भी ले सकते हैं, जिस तरह आपको अच्छा लगे। उसमें मैं तकरीबन दो चुटकी नमक के डालूँगी। इस तरीके से अंदाज़े से मैं डाल रही हूँ, आप देखते जाइए, फॉलो करें इसको। और एक टेबल स्पून थोड़ी सी चीनी इसमें जाएगी। अगर आप थोड़ी डालना चाहें या ना डालना चाहें तो वो आपकी मर्ज़ी है, लेकिन इससे ज़रा रोटियां अच्छी बनेंगी। तो मिक्स कर लेते हैं इसको। और अब थोड़ा सा दो चम्मच इसमें ऑयल डालूँगी मैं। इससे फुल्का या रोटी बहुत सॉफ्ट बनती है। इसको अच्छी तरह से मिक्स करूँगी। तो अब जैसे हम घर में आटा गूंदते हैं रोटी का, उसी तरह से इसको आटे को गूंद लेना है, थोड़ा थोड़ा पानी डाल के। ये देखिए इस तरह से। जितना अच्छा आपका आटा गूंदा होगा रोटी भी उतनी ही अच्छी बनेगी आपकी। अगर डो अच्छी नहीं बनेगी तो रोटी भी सॉफ्ट और मज़ेदार नहीं बनेगी। आटा मेरा ख्याल है मैंने काफ़ी वीडियोस में आपको गूंदना या डो बनाना सिखाया है। ये देखिए थोड़ा थोड़ा मैं पानी और ऐड कर रही हूँ। आई होप आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लग रही होंगी और समझ में आ रहा होगा न्यू कमर्स को कि किस तरह से कुकिंग करते हैं कम वसाइल में रहते हुए अच्छी कुकिंग। तो आप ये सीखें, बच्चों को भी सिखाएं, गर्ल्स को, कि रोटी कैसे बनती है। ये देखिए इसको मैं अच्छी तरह से गूंद लेती हूँ। अब इस तरह से थोड़ा सा पानी और डालूँगी, ज़्यादा नहीं डालूँगी। इसको साइड पे करती हूँ इस तरीके से, जिस तरह हम रोटी का आटा गूंदते हैं उसी तरह से। ये देखिए इस तरह से इसको गूंदने के बाद हम पाँच मिनट का रस देंगे, ज़्यादा नहीं देंगे। फिर भी हमारी रोटी बहुत अच्छी बनने वाली है, क्योंकि आटा अगर अच्छा गूंदा होगा तो रोटी अच्छी बनेगी, ये पक्की बात है। ये देखिए इसमें गुठलियाँ भी नहीं हैं और एक ही जैसे तरीके से ये गूंद के तैयार हो जाएगा। तो चलिए मैं इसको अच्छी तरह से नीट कर लेती हूँ, फिर उसके बाद रोटी बनाना स्टार्ट करते हैं।
तो यहाँ देखिए, आपको याद होगा कि मैंने आपको एक रेसिपी बताई थी तवा चिकन। उसमें मैंने इसी तवे को सीधी तरह से इस्तेमाल किया था। अब मैं इसको उल्टा करके इसी पे रोटी बना रही हूँ। तो यहाँ तवा तकरीबन गर्म है हमारा, आटा गूंद लिया था। अब यहाँ एक प्याले में मैंने नमक मिला पानी रखा हुआ है, इस पर थोड़ा थोड़ा ये डालेंगे। ये देखिए इस तरीके से, इस तरह से। फिर इसके साथ रोटी हमारी चिपकेगी नहीं। हीट को थोड़ा स्लो ही करते हैं अभी। तो छोटे छोटे मैंने पेड़े बना लिए हैं। अब मैं रोटी आपको ऊपर डाल के दिखाती हूँ कि ये रोटी किस तरह से बनने वाली है। तब तक तवा थोड़ा सा और गर्म हो जाएगा हमारा, तो बनाने में सहूलत रहेगी। रोटी का पेड़ा बनाकर थोड़ी देर उसको रखेंगे तो और अच्छी बनेगी। यहाँ क्योंकि थोड़ी जल्दी होती है इसलिए हम फ़ौरन काम करना होता है। तो चलें एक रोटी बनाना स्टार्ट करते हैं। मैं आपको इसके ऊपर, तवा गरम है, आप देखिएगा कि मैं रोटी किस तरह से डालती हूँ इसके ऊपर। बस बेल लेनी है और डाल देनी है। थोड़ी पतली करेंगे आम रोटी से। तो यहाँ हमारी रुमाली रोटी बनने वाली है। आप देखिएगा कि मैं किस तरीके से इसको डालती हूँ। ये देखिए रोटी मैंने थोड़ी बड़ी कर ली है आम रोटी से। बिल्कुल आटा आपके सामने गूंदा है, कोई चीज़ स्किप नहीं की। ये देखिए रोटी को डाल दिया है। अब इसकी साइड चेंज करेंगे। ये देखिए कितने आराम से ये साइड चेंज हो गई है इसकी, और ये चिपकी भी नहीं, पतली रोटी है। इसको मैंने तवे की मुनासबत से ही बड़ा किया है। जितना बड़ा आपका तवा होगा आप उतनी ही बड़ी इसकी बना सकते हैं रोटी। थोड़ा थोड़ा इसको एक साइड से, चारों साइडों से सेक लेते हैं। इस तरह हल्का हल्का प्रेस करेंगे, ज़्यादा नहीं करेंगे इसको। ये देखिए नीचे से पकती जा रही है। बहुत ही मज़ेदार लगती है ये किसी भी सालन के साथ। थोड़ी सी इस साइड से रह गई, ये भी मैं कर लूँ। ये देखिए मैं बिल्कुल हल्का हल्का इसको प्रेस कर रही हूँ, ज़्यादा नहीं कर रही। ये देखिए फिर उसके बाद हम इसको इसी तरह से थोड़ा थोड़ा घुमाते जाएंगे, ज़्यादा नहीं घुमाएंगे। इसी तरह से थोड़ा थोड़ा दोनों साइडों से इसको कुक करेंगे। ये देखिए दूसरी साइड से भी होगी। बहुत जल्दी ये बन जाती है। देखिए कितने अच्छे फूल बने रोटी में। दूसरी भी हम इसी तरह से डाल देंगे।
दो रोटियाँ मैं आपके सामने बनाती हूँ और ये रोटी बहुत मज़ेदार लगती है सालन में और वेटलेस होती है। वेट इसका बहुत कम है क्योंकि पेड़ा छोटा होता है और हमने रोटी को बड़ा करना होता है। जितना मैक्सिमम आप बड़ा कर सकते हैं उतना इसको करेंगे जब तक ये फटती नहीं है। इसका रूल यही है। ये देखिए, आप नेक्स्ट रोटी भी देखिएगा। ये देखिए, ये मैं इसके ऊपर डाल दूँगी आराम से। थोड़ी सीधी भी कर सकते हैं हम इसको, देखें चिपकी भी नहीं है। अगर आपको लगे कि आपकी गलत साइड पे डाल गई है, ये देखिए आराम से मैंने इसको उठाया हल्का सा और इसकी साइड चेंज कर दी। आपने देखा कि रेस्टोरेंट स्टाइल रोटियां हमने घर में ही बना ली हैं। ये मैंने आटे की बनाई है। अगर आप इसको मैदे में बनाएंगे तो ज़्यादा आपको वाइट रोटी जिस तरह होती है उस तरह बन जाएगी, ये ज़्यादा अच्छी बनेगी। किसी भी ड्राई सालन के साथ आप खाएं तो बहुत इंजॉय करेंगे। थोड़ा तवा अभी मेरा न्यू है इसलिए थोड़ा सा चिपक रहा है, लेकिन कोई बात नहीं। चलें दूसरी भी उतार लेते हैं। ये देखिएगा, थर्ड वाली भी मैं आपके सामने ही डालूँगी। ये देखिए, बहुत जल्दी इस पे रोटी कुक होती है, बहुत जल्दी। दूसरी रोटी तो इतना टाइम लेती है, ये बिल्कुल भी टाइम नहीं लेती। ये देखिए, इसको उल्टाने में भी मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। थोड़ी थोड़ी इस तरह उल्टाते जाएंगे और दोनों साइडों से इसको पका लेंगे। फिर से थोड़ा सा दबा देती हूँ। ये देखिए, इस तरह सीखते सीखते इंसान सीख जाता है। फ़र्स्ट टाइम थोड़ा प्रॉब्लम होती है कोई काम करते वक्त, लेकिन फिर सीख जाता है। ये देखिए कितने अच्छे इसमें छोटे छोटे प्यारे प्यारे फूल बन गए हैं। इसको भी मैं इस तरह से थोड़ा थोड़ा दबाऊंगी, क्योंकि अगर मैं इसको ज़्यादा दबाऊंगी तो ये चिपकने का डर होता है। ये भी इसकी एक टेक्निक है रोटी बनाने की। ये देखिए दोनों तरफ से माशाल्लाह बहुत प्यारी रोटी हमारी बन गई है। अब इसको सर्व करते हैं। तो यहाँ देखिए नाज़रीन, मेरे पास सालन बना हुआ था, मैंने तवा चिकन बनाया हुआ था, बहुत टेस्टी सा ये भी। इसके साथ मैंने ये रोटी रखी है, रुमाली रोटी, बहुत ही पतली और सॉफ्ट रोटी है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।